जिसके साथ आप पूरी जिन्दकी बिताने वाले थे अगर उसने आपको धोका दिया तो उस रिलेशन्शिप का और आगे वाली रिलेशन्शिप का मीनिंग क्या रहता है हलो फ्रेंड्स आज के हमारी मूवी अरडॉर ये 2002 की एक कोरियन इसी कंसिप पर बेस्ट मूवी है अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा कमेंट भी कर दीजे जिसे चैनल को बहुत सपोर्ट मिलता है अभी ना किसी देरी के एक्स्प्लेशन को स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होने पर हमारी मेन कैरेक्टर जिसका नाम है यूजिन ये अपनी बेटी के साथ सूपर मार्केट में हमें दिखाई जाते है ये हम से एती है कि मेरी लाइफ बहुत ही परफेक्ट थी उसका लव मेरेश्ता अपने सिनेर से ही उसने शादी की थी वो आजकल अपने लाइफ से खुश थी और उसे लग रहा था कि ऐसा ही हमेशा चलता रहेगा उस रात भी उसी यही लगा था अचानक से उनके डोर पर नौक आये और एक लड़की वहा थी ये उसके हस्बंड की कलीक थी वो एक अलग कंट्रे में जाने वाली थी तो लास्ट टाइम यूजीन के हस्बंड से मिलने के लिए आई हुई थी वो उसे डारेकली पूछती है ये तुम आई क्यों नहीं और इस लड़की ने यूजीन को एक्स्प्रेंट करने के लिए कहा कि आपके हस्बंड ने मुझे बहुत हेल्प की है जाने से पहले मैं उसे मिलना जाती थी वो बहुती ज़्यादा ड्रंक हो चुकी थी और यही पर यूजीन की हस्बंड के साथ इंटिमेट होना चाती थी उसके बातों से यूजीन को पता चल गया कि उसके husband और इस लड़की में affair चल रहा था गुसा आओकर उसे निकल जाने के लिए कहती है और अपने husband पर भी गुसा थी तो अलग room में चली गए इस लड़की को यूजिन का husband घर से बाहर निकालने की कोशिश करता है पर इस लड़की डारेकल यूजिन के पास आ गए कहती है तुम्हें क्या बता हमारी relationship के बारे में वैं उससे pregnant भी थी वैं उसकी पूरी दुनिया हूँ तो हम दोनों के बीच में नहीं आ सकते तुम उसकी wife हो तुमारा उस पर जेतना हक है उतना ही मेरा भी है इन दोनों में फिर जगड़ा हो गया और उस लड़की ने एक चीद जोर से यूजिन के सर पर मारी इस incident के बाद डारेकली 6 मन गुजर चुके है तो हम देखते हैं कि यूजिन अपनी बेटी को स्कूल में छोड़ने के लिए आई हुई थी ये टाउन नया नया है यूजिन के सर पर बड़ी चोट आई थी और उसी वज़े से अभी भी उसे पेन होता है firstly यूजिन और उसका हजबन स्योल में यानि की सिट्टी में रहा करते थे पर अब डारेकली एक टाउन में आ चुके हैं सर पर चोट लगने की वज़े से यूजिन की तबियत अब ठीक नहीं रहती दिन बर उसे स्लिपिनेस रहता है अपने मैरेज को बचाने के लिए उसका हजबन ने स्योल को जॉब छोड़ दिया है अब वो इस चोटे से टाउन में आकर एक चोटा सा शॉब चलाता है यूजिन अभे भी उस पर बहुत ज़ादा गुस्सा है तो उससे ज़ादा कुछ बात निकरते जिस टाउन में होए यह बहुत बोरिंग टाउन है करने के लिए कुछ में नहीं यूजिन को ट्राइव पर जाना अच्छा लगता है उसका हाजबन स्मोकिंग छोडने का ट्राइव कर रहा था तो इसी एडिक्शन को दूर करने के लिए उसके बास मेडिटेशन की सीडी से किरा थी यह सब यूजिन जाकर फेक आती है राइव करते हुए एक हिल पर रेस्टॉप था जहाँ पर रूकी हुई थी रेस्टॉप लेडी यह ज़रा वीर्ड लगती है घर आते वक यूजिन की गाड़ी बन पड़ गए आसपास एक घर था जहाँ वो गई यहाँ सब कुछ अबैंडन पड़ा हुआ था यहाँ पर एक कपल की फोटो फ्रेम थी यह इंडिकेट करता है कि उनकी फैमिली भी बरबाद हो चुकी थी यूजिन की गाड़ी रस्ते पर ही थी तो उसे हॉंकिंग की आवाज आती है फॉंकिंग करने वाला यह हमारा और एक मेंन करेक्टर है इसका नाम है इंगू यूजिन उसे कहती है कि गाड़ी अचाना से बन पड़ गए तो इंगू ने इस गाड़ी को देखा उसे पता चला कि गाड़ी में पेट्रोली खतम हो चुका है वो फिर यूजिन को पेट्रोल लाने में हेल्प करता है इंगू कहता है कि हम दोने नेबर्स है उसके घर से यूजिन का कर दिखता है यूजिन इस पर कुछ भी बात नहीं करते है उसने उसकी इतनी सारी हेल्प की पर पूरे रास्ते में वो कुछ भी नहीं बोली इंगू कहता है लगता है तुम अपने ही वर्ड में खोई हुई हो इसके बाद यूजीन यहाँ से चली गई नेकसिन में हम देखते हैं कि यूजीन और उसका हस्बर अपने फ्रेंज के साथ लंच कर रहे थे यूजीन और फ्रेंड की वाइफ इन दोनों में कनवसेशन होती है फ्रेंड की वाइफ कहती है तुम हमेशा घर पर ही रहती हो क्या तुम बीमार हो लोग इसके बारे में बात कर रहे थे इस टाउन में बहुत ही ज़ादा गौसिप चलता है थोड़ा सा भी कुछ हो गया तो सारे टाउन को पता चल जाता है यहां में यह भी बता चला कि इंगु अकेला ही रहता है लोगों ने वर्डर किया था कि एक डॉक्टर जिसकी वाइफ है वो अकेला क्यों रहता है स्कुल से घर आते वक्त यूजिन की बेटी अपने एक फ्रेंड को भी लिफ्ट देने के लिए के लिए यूजिन की बेटी की फ्रेंड ये रेस्ट हाउस लेडी की ही बेटी है रेस्ट चॉब लेडी को यह पसन नहीं आता कि उसकी बेटी किसी स्टेंजर के गाड़ी में घर पर आई घर आने के बाद यूजिन टीवी के सामने बैठी और बहुत रो रही थी उसका हस्बन जब घर पर आया तो उसे पुछता है यह ऐसा क्या हुआ है वो कहती है कि मैं फिर से नॉर्मल लाइफ नहीं जी सकती है हस्बन ने उस पर चीट किया तो अभी भी उस पर बहुत ही ज़ादा हो गुसा है उसे लगता है कि उसके हस्बन को मर जाना चाहिए था और इससे भी बेटर यह होता कि उसे पता चलने के पहले वो खुद मर जाती हस्बन इस पर नाराज हो गया कहता है कि मैं भी इस मैरेज को बचाने की कोशिश कर रहा हूँ मैं सब को छोड़ चाट कर यहाँ पर एक छोड़ा सा शौप चला रहा हूँ और तुम हमेशा कंप्लेंट करती रहती हो एक दिन यूजिन फिर से रेस्टॉप पर आकर वो यह हैंगाउट कर रही थी वहाँ पर इंगू पहुशता है उसे देखकर कहता है कि वेदर बहुत याच्छा है तुम इतनी उदास क्यों बेटी हो एक दिन यूजिन घर पर काम कर रही थी अचानक से उसका सर बहुत ही जाता दुखने लग गया उसकी जो भी सब मेडिसिन्स थे अब वो खतम हो चुके है उसे पता था कि इंगू एक डॉक्टर है तो उसे मिलने के लिए वा आई इंगू से बोचता है कि कबसे तुम्हें ये पेन हो रहा है इंजू कहती कि मेरा एक्सिडन्ट हुआ था उसने मेडिसिन का नाम बता दिया कहा कि मुझे सिर्फ इसका प्रिस्क्रिप्शन चाहिए जादा कुछ उसकी चेक अप की ज़रूरत नहीं है इंगू भी उसे ये दे देता है वो उसे कहता है तुम्हारा सर दुख रहा है क्योंकि तुम हमेशा सोई रहती हो तुम्हें कुछना कुछ तो करना चाहिए यूजून को जाते जाते उसने रोक लिया कहता है कि चलो हम एक गेम खेलते है समर आने तक चार मन्थ है तब तक हम कपल की तरह रहेंगे मज़े करेंगे इंटिमेट होंगे मुझे सिर्फ कोई रिलेशन्शिप नहीं चाहिए अगर मैंने या तुमने मुझे आई लव यू कहा तो एक गेम हम यही खतम कर देंगे इसके बाद हम तुम प्यार क्यों नहीं कर सकते हैं इंगो कहता है कि पहले प्यार करना उसके बाद कनफेशन फिर शादिय उसके बाद फिर हम इंटिमेट होते हैं उसे इतना सारा टाइम वेस्ट नहीं करना यूजिन कुछ भी बोले भी न वहाँ से चली के इंगो कहता है तुम्हारी लाइफ बोरिंग है मुझे पता है तुम वावपस आओगी निकसिन में नेखते हैं यूजिन की बेटी की फ्रेंड को वो फिर से घर पर छोट रही थी यानि कि रेस्चॉब की लेडी के पास एक्चॉल में एक्चॉब लेडी का हस्बंड उसे बहुत मार रहा था वो भागती वागती घर से बहार आती है यूजिन ने उसे वहाँ से भागने के लिए अपनी गाड़ी में लिफ्ट दि एक्चॉब लेडी कहती है कि जब मैं बार में काम करती थी तबी मेरा हस्वर्ण मुझे मिला था वो मुझे से प्यार करता है पर अपने रिंगिंग के वज़े से हमेशा मुझे मारता रहता था वो अलग-अलग टाउन में जाती रहती है उससे भागने की कोशिश करती है पर हर बार उससे ढूंड़ी लेता है एक दिन बहुत सारी बारिश हो रही थी इंगू यूजिन के घर के बाहर गाड़ी रोपता है और उसे देख रहा था वो फिर गाड़ी से आगे चला गया यूजिन ने नोटिस किया और वो भी अपनी गाड़ी में उसका पीछा करती है अब यूजिन इंगू की गाड़ी में है उससे पूछती है तुमने जितने भी बार ये गेम खेला है क्या तुम्हे कभी प्यार नहीं हुआ जिस तरह से इंगू यूजिन को ये गेम खेलने के लिए बोल रहा है उसी तरीके से इंगू को भी एक लेड़ी ने गेम खेलने के लिए बोला था उसी के प्यार में इंगू पढ़ गया था वो फिर उसका पीछा करता था उसने बहुत मार पिट की थी वो गहता है यह तब में बहुत ही घटी आदमी था यूजिन बोशती है यह गेम कोन खेलना चाहेगा इंगू कहता है यह ऐसी उमन जो बरबात होना चाहती है इंगू से एक मॉटल में लेकर आता है और वहाँ पर यह दोनों इंटिमेट हो जाती है इंटिमेट होने के बाद इंगू यूजिन से कहता है तुम बहुत ही अमेजिंग थी मैं तुम में पूरी तरीके से खो गया था यूजिन को यह बहुत अच्छा लगा वो उसे बोशती है कि तुम्हारे वाइफ को इसके बारे में पता है वो कहता है कि उससे पता है पर जब तक मैं उसके सामने यह सब नहीं करता तब तक उसे कोई भी फरक नहीं पड़ता इसे वज़े से यहाँ इस टाउन में आकर वो अक्यला रहता है अब इन दोनों का मिलना स्टार्ट हो गया एक दिन ऐसे यह मिलने वाले थे पर यूजिन के हस्बंड ने कहा कि as a family हम बहुत दिनों से कही नहीं गए यूजिन उसे मना नहीं कर पाई उसके साथ चली गई यूजिन और उसका हस्बंड जब रेस्टॉप पर रुके तो यहाँ इंगू भी था एक दूसरे को notice करकर ignore कर अपने अपने रास्ते चले जाते हैं यूजिन का हस्बंड दिन बर उसके साथ था रात में भी घर पर यह है तो इंगो को कौन टाइन नहीं कर पाई वो फिर कीचन की खिड़के से उतर कर डारीटी इंजियों के घर पर आ जाती है उसने उसे पताया कि वो कैसी आई और इस वर इंगो गुसा हो गया कहता है इस तरीके की dangerous चीज़े तुमें नहीं करनी चाहिए वो उसे देखकर खुश नहीं था तो यूजिन को बहुत ही अजिब लगा वो कहती है कि हम दोनों आज मिल नहीं पाए इसी वज़े से मैं आई थी इंगो कहता है इसे कुछ भी फरक नहीं पड़ता यूजिन भी गुसी गुसे में वहाँ से चली गई घर में आते वक यूजिन की हास्बन ने उसे देख लिया तो पूछता है कि कहा गई थी वो कहतीगी में वॉक के लिए गई थी आज राद उसका हास्वन उसके साथ इंटिमेट होना चाहता था तो वो भी उसे अलाव करती है इंगो की वाइफ सिटी में रहती है वह यह दिन अपने फ्रेंड्स को लेकर उसे विजिट करने के लिए आई हुई थी हर साल अपने फ्रेंड्स को लेकर आती है और यह बहुत मज़े करते है यूजिन ने देखा तो इंगो के सामने से ही वो थ्रैश वेक निकले गई वो जंगल में बहुत ही आगी चली गई थी तो इंगो भी उसके पीछे पीछ आता है यूजिन उससे आई लव यू कहती है इंगो सपराइस्ट हो गया तो कहती है कि मैं सिर्फ प्रैक्टिस कर रही थी आई लव यू का मतलब है वो कभी भी गेम से एक्जीट हो सकती है इसी को प्रैक्टिस थी इसके बाद ये दोनों यही जंगल में इंटिमेट हो जाते है इंगो को इसके फ्रेंड्स ढूंड रहे थे पर इने कुछ भी फरक नहीं पड़ा यूजिन एक राद अपने हस्बंड के साथ थे पर उसे इंगो की याद आ गई वो बहाना बनाती है कि वो अपने एक फ्रेंड के पास जा रही है और डारेक्टली इंगो के पास आई इंगो से पुछता है तुम यहाँ ऐसे कैसे आ गई वो कहती है मुझे तुमारी बहुत याद आ रही थे वो इस रिलेशनशिप को अब सिरियसली ले रही है इंगो कहता है तुम्हें रिलाइस करना चाहिए यह कुछ भी सिरियस नहीं है नेकसिन में हम देखते है यूजिन की सिस्टर का मेमोरियल था इसलिए अपनी मदर को मिलने के लिए वो सियोल जाने वाली थी वो इंगो से बोश्चती है अगर तुम चाहो तहम दोनों वहां मिल सकते है पुरी रात एक साथ स्पेंट कर सकते हैं इंगो भी इसके लिए मान जाता है सिस्टर की मेमोरियल पर वो अपनी मदर के पास आई हुई थी उसकी मदर गहती है कि अब हमें मुवान कर लेना चाहिए उसकी सिस्टर के हस्वर ने भी शादी कर ली तो इनका एं मेमोरियल करने का कोई भी पॉइंट नहीं है यूजिन की पहली अपनी मदर के साथ उतनी अच्छी रिलेशन्शिप नहीं थी उस साल बर में एक बार मिलते थे अब वो भी नहीं मिलेंगे टाउन में यूजिन और इंगो मिले और एक जगा उपर डिनर करने के लिए आते हैं इंगो यहाँ बहुत ही बोर लग रहा था यूजिन उसे बोच्छती है कि हम वौक करने के लिए जा सकते हैं इंगो ने इसके लिए भी मना कर दिया वो उसे बोशती है कि अगर तुम्हें नहीं आना था तो आये ही क्यों वो गुसा होगर कहती है मैं भी गलत कर रही हूँ अगर तुम उसे बोर हो चुके हो तो वैसे बता दो हमें relationship end कर देंगे इंगो कहता है कि मैंसा कुछ भी नहीं चाहता यूजिन इस relationship में बहुत invested है तो उसे डर लग रहा है ये दोनों अगर emotionally involved हो गए तो ये problem हो सकता है इंगो डर रहा है क्योंकि जब भी वो relationship में था तो उसे commit नहीं कर पाया वो disturbed था क्योंकि टाउन में सब लोगों को उन दोनों के बारे में पता चल चुका है यूजिन कहती कि ठीक है अब हम इस खेल को बन कर देंगे इंगो जब उसे घर चोड़ रहा था तो एक बस वहाँ से गुज़रे और टाउन के सब लोगों ने इन दोनों को एक साथ देख लिया इन दोनों के relationship की जो भी rumors थी वो confirm होके एक दिन यूजिन के घर पर कुछ वरकर्स आया एक्च्वल में यूजिन का husband एक फेशपॉर्ण बनाने वाला था तो यही बनाने के लिए यह सब वरकर्स आय हुए थे यहाँ आवाज हो रहा था तो यूजिन कहती है मेरी बेटी को लेकर में कही बहार जाती हूँ वरकर्स ने कहा कि जल्दी वावबस आ जाना क्योंकि उनका काम खतम हो जाएगा टाउन में यूजिन फिर से इंगू को नोटिस करती है वो उसे कहती है कि थोड़े टाइम में हम मॉटल में मिलते है वो अपनी बेटी को रेश्चॉप लेडी के पास छोड़ देती है और फिर मॉटल आती है इंगू ने अब रेलाइस किया है कि उसे भी यूजिन के साथ रहना है पर वो डर रहा है वो उसे कहता है अगर हम एक साथ रहे तो हम जो मिस्टेक कर रहे थे वहीं मिस्टेक हम बार-बार करेंगे तुम उससे जुट कहोगी मैं भी फिर से गेम खेलना स्टार्ट कर दूँगा ये पूरा सही नहीं होगा ये दोनों फिर इंटिमेट हो गए इंटिमेट होने के बाद वो कहता है हम दोनों ने एक मैरीड लाइफ जी है हम पता है कि हमारे लिए नहीं है और फिर भी ये दोनों ट्राय करने वाले है जब यूजिन मॉटल से वो आपस आये तो बहुत यूग उस्सा था, वो उसे बहुत मारता है, यूजिन ने रेलाइस किया, कि जिस तरह से, रेज शौप लेड़ी का हस्बन, उसे हमेशा कैट करकर रखना चाहता है, उसी तरीके से उसका खुद का भी हस्बन है, वो फिर रेस शॉप पर आई रेस शॉप लेड़ी ने अपना शॉप बेज दिया था तो वहाँ पर यूजिन इंगो को बुलाती है वो उससे कहती है कि मैं आप फिर से घर नहीं जा सकती इंगो उसके पास आता है उसकी मलम बट्टी वेगरा करता है उसने उसे कहा कि हमें लगता है कि अच्छे लोगों को प्यार होता है पर एक्च्वल में जो प्यार करते हैं वो बहुत ही सिल्फिस लोग होते हैं उनके पास कि सब लोगों को हर्ट करते हैं इसी टाइप की इन दोनों की रिलेशनशिप है यूजिन बहुत रोती है कि अब वो घर फिर से वापस नहीं जा सकती है उसके पास अपनी बेटी का फोटो भी नहीं है उसे डर लगता है कि शायद अपनी बेटी का फेस भी भूल जाया अगली दिन यूजिन और इंगू ने दोनों ने डिसाइड किया कि अभी अलग टॉन में जाकर रहेंगे इनके रिलेशिंशिप को एक सही से चांस देंगे इंगू ने भी डिसाइड किया था कि शायद वो फेल होंगे और फिर भी ट्राइ करने वाले है गाड़ी से जाते जाते हैं उनका एक्सिडन्ट हो गया यूजीन कहती है कि मैं हॉस्पिटल में थी जब मुझे होश आया तब मालूम पढ़ा कि इंगू की डेथ हो चुकी है इसके बाद वो फिर से घर पर नहीं गई तो इंडिपेंडन्ट एक सिटी में रह रही है वो कहती है कि मैं अभी भी अकिली हूँ रात में अकिली रोती रहती हो पर फिर भी वो अब खुश है वो इंडिपेंडन्ट है कोई उसके साथ हो इसी वज़े से वो किसी भी टॉक्सिक रिलेशन्शिप में नहीं रहना चाती फ्यूजर में कभी ना कभी उसे खुश मिल ही जाएगी इसके लिए होप फूल है अगर हम इस मुवी की बात करें तो यूजर का हस्बन भी गलत था और वो भी यूजर का हस्बन उसने अपनी मिस्टेक सुदारने की कोशिश की और वो अनवेटफुल था इसके कुछ भी फरक नहीं पड़ा यूजर डिप्रेस्ट और रकेली थी तो इसी वज़े से वो इंगू के साथ थी जो चीज गेम्स गेम्स में स्टार्ट हुई थी वो सीरियस बन गई यह अपनी रिलेशन्शिप को ट्राय करने वाले थे तब ही इंगू का एक्सिरेंट हो गया यूजिन के साथ लाइफ में बहुत सारी चीज़े हुए और फिर भी वो फ्यूचर को लेकर अप्टिमिस्टिक हैं इसी तरही कैसे मूवी एंड हो जाती है गर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मूवी लेकर आते रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को सबस्क्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दारे मत भुलेगा फिर से मिलेंगे और एक ने मूवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया है